हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। अमरनाथ की गुफा की कहानी जो है, जो सूप के साथ साथ दो कबूतर भी एक कहानी सुन रहे थे, उस कबूतर की मैं कहानी बताने वाली हूँ। भगवान शिव जब पार्वती जी को लेकर अमरनाथ गुफा पहुँचे, वहाँ पर उन्होंने कथा सुनाने की प्रारंभ की। कथा कहे जा रहे थे, जबकि माता पार्वती हामी भर रही थी। उस वक्त दो सफ़ेद कबूतर का जोड़ा भी गुफा में रहता था। कुछ देर तक पार्वती जी ने कथा में ध्यान से सुनी, लेकिन फिर वो सो गई। वहीं दूसरी ओर दोनों कबूतर गू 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 की आवाज़ निकाल रहे थे, जिस वजह से भगवान को लगा कि माता पार्वती कथा सुन रही है, हामी भर रही है। कथा समाप्त होने के बाद जब भगवान शिव ने पार्वती जी को देखा तो पता चला कि वो सो रही है। इसके बाद उनकी नज़र दो कबूतर के जोड़े पर पड़ी, जिससे वो क्रोधित हो गए। भगवान शिव उन्हें मारने के लिए आगे बढ़े, जिस पर कबूतरों ने भगवान से कहा कि जब माता पार्वती सो रही थी तो हमने पूरी कथा सुन ली, अगर आपने हमें मार दिया तो ये कथा झूठी साबित हो जाएगी। इसके बाद भगवान शिव ने उन्हें छोड़ दिया। पुराणों के मुताबिक भगवान ने उन दोनों कबूतरों को वरदान दिया था कि वो दोनों अमर रहेंगे और शिव पार्वती के प्रतीक के रूप में इस गुफा में निवास करेंगे। कहा जाता है कि तब से वो दोनों कबूतर उस गुफा में रहते हैं। कुछ साल पहले दो कबूतरों को गुफा के अंदर बने शिवलिंग पर बैठे देखा गया था। वहीं हर साल अमरनाथ।